Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB once again. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चैप्टर नंबर 2, चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर नंबर 4, चार तीनों चैप्टर के Question bank के solution. ये सॉल्यूशंस ऑलरेडी हमने आपको टेलीग्राम ग्रुप पे पूरे बायोलॉजी सिलेबस की पीडीएफ प्रोवाइड कर दी है। फिजिक्स के भी हमने सारे सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर दिए हैं। अब तक अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है GYAN LAB। आप इस वीडियो के नीचे जो लिंक दी गई है उस लिंक के ऊपर भी अगर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर पाएंगे। और ये ग्रुप दोनों के लिए है, 11th के लिए भी और 12th के लिए भी। तो आप लोग फटाफट से ये ग्रुप ज्वाइन कर लो ताकि आपको ये पूरा का पूरा पीडीएफ मटेरियल रेडीमेड मिल सके और आपको पढ़ने में हेल्प हो सके। तो जल्दी जल्दी देख लेते हैं चैप्टर्स के solution जो यहाँ पर दिए गए हैं। बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी अलग अलग साइट पे अलग अलग प्लेटफॉर्म पे आंसर्स मिल गए हैं, लेकिन मेरे कुछ बच्चे थे जो कंटिन्यू रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम आप आंसर डालो क्योंकि हमको नहीं मिल रहा है कहीं से, तो उन बच्चों के लिए मैं ये आंसर डाल रही हूँ। इसमें कुछ एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे, फटाफट आपको आंसर बता देंगे ताकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और आपका कंटेंट भी कवर हो जाए। ठीक है, तो सबसे पहले देखो यहाँ पे आपको जो एमसीक्यूज दिए गए हैं, वन मार्क के जो एमसीक्यू होते हैं, एमसीक्यू लिखते वक्त आपको क्या ध्यान में रखना है कि आपको ऑप्शन नंबर हमेशा लिखना होता है। अगर फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये है तो आपको ऐसे लिखना है, option number D answer is testis. अगर आपने ऑप्शन नहीं लिखा तो आपको जीरो मार्क्स मिलेगा। ऑप्शन नंबर लिखना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ये रूल है, option number is very important. Okay, तो एमसीक्यू 1 2 3 4 के आंसर टिक कर लो। फिर एमसीक्यू 5 6 7 8 9, यहाँ पे देखो फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाओ, टाइम नहीं वेस्ट करते, टाइम बहुत कम है अपने पास, टाइम बहुत कम है, आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाओ। ये चैप्टर का पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने अपनी प्लेलिस्ट में डाल दिया है और इसका मैंने आधा क्रैश कोर्स भी लिया था, बाकी फिर आधा बच्चों के एग्जाम्स वगैरह चालू हो गए इसलिए मैंने वहीं पर स्टॉप कर दिया। तो देखो ये आंसर्स लेते जाओ, सारे आंसर्स करेक्ट है इसमें के, कुछ अगर कहीं पर मिस्टेक हुई तो आप लोग टेक्स्ट बुक से क्रॉस चेक कर लेना। मैंने क्रॉस चेक कर लिया है, मुझे तो कुछ गलत नहीं मिला। किसी को अगर कुछ इसमें से करेक्शन दिखे तो मुझे मैसेज करो, मैं वो करेक्शन आपको बता दूंगी। ठीक है, तो देखो ये आंसर्स सारे आपके टेक्सचुअल आंसर्स हैं। जिन बच्चों ने अब तक पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है तो उन बच्चों को मैं एक ही चीज सजेस्ट करूंगी कि आप लोग कम से कम Question bank पढ़ लो। अगर आप लोग Question bank भी सिर्फ पढ़ लोगे तो आप लोग अच्छे पासिंग मार्क्स ले आओगे। ठीक है, जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है साल भर, जिन्होंने साल भर पढ़ाई की है तो वो लोग पहले एक्सरसाइज के क्वेश्चन पढ़ो और फिर Question bank से रिवाइज करो, आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। ठीक है, डायग्राम में क्या इंपॉर्टेंट होता है, लेबलिंग्स की स्पेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो लेबल्स के ऊपर बहुत अच्छे से ध्यान देना। आंसर्स के स्क्रीनशॉट लेते जाओ, जहां जहां पे आपको ब्रीफ क्वेश्चन पूछा जाता है वहां वहां पर आपको रफ डायग्राम बताना कंपलसरी है। ओके, इस चैप्टर में बहुत कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं। मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला सीरीज बनाया था उसमें भी मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर के सारे डायग्राम्स काफी इंपॉर्टेंट है, आपको कुछ भी पूछा जा सकता है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में मैंने डिटेल में बताया है अपनी क्रैश कोर्स वाली वीडियो में। आपने क्रैश कोर्स की वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहां पर आपको क्रैश कोर्स की वीडियो मिल जाएगी, वहां पे आप इसका एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। ठीक है, हमने 11th standard का सिलेबस भी स्टार्ट कर दिया है बायो और फिजिक्स का, तो आप लोग 11th standard के साथ भी GYAN LAB channel share करो ताकि उन तक भी मटेरियल फ्री में पहुंच सके। ठीक है, ऑल राइट, सारा स्क्रीनशॉट लेते जाओ, आपको ये जितने भी डिटेल्ड आंसर्स हैं। अगर ये चैप्टर समझ में नहीं आया ना बच्चा, तो प्लीज़ मेरे वीडियोस देखो, 1.5 या 1.75 की स्पीड पे मेरी वीडियोस देखो, वीडियोस से आपको ये चैप्टर समझ जाएगा, तो आपको आंसर रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, क्योंकि बायोलॉजी बहुत डिफिकल्ट है। अगर रटना पड़ा ना तो कुछ याद ही नहीं रहता है, आपको याद रहता है फिर भूल जाते हो, याद रहेगा फिर भूल जाओगे। तो इतना झंझट अगर नहीं चाहिए तो 1.5 की स्पीड में आप सोते सोते मेरा वीडियो सुनो, तो आपको आधे से ज़्यादा चीज़ें ऑटोमेटिकली याद रहेंगे। और भैया जिन्होंने साल भर कुछ पढ़ाई नहीं की है तो आप पढ़ लो, मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी विनती है आप लोगों से, ठीक है। ताकि तुम लोग अच्छे बच्चे हो, तुम लोग ज़रूर पढ़ाई करोगे और मेरा नाम रोशन करो, ठीक है, मेरा नहीं GYAN LAB का नाम, ठीक है। ऑल राइट, तो स्क्रीनशॉट्स लेते जाओ आंसर्स के। ओके, एक बार ये Question bank के सारे सॉल्यूशंस हो जाएंगे तो कंट्रोल एंड Co-ordination चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। कंट्रोल एंड Co-ordination जैसे ही खत्म हो जाएगा, मॉलिक्यूलर बेसिस के वीडियोस मैं अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगी। मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा है, मुझे सच में बहुत गिल्टी फील हो रहा है, ठीक है। लेकिन मॉलिक्यूलर बेसिस के चैप्टर्स को भी कंप्लीट करके मैं side by side one shot videos आपको दे दूंगी कुछ चैप्टर्स के। बच्चों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी वन शॉट वीडियोस बनाने के लिए, मैं ट्राई कर रही हूँ, मैं प्रॉमिस नहीं कर रही हूँ, but I will try my best. Okay okay, और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है, यही मैं आप लोगों को सिखाती हूँ, तो मैं कोशिश ज़रूर करूँगी, ठीक है। ऑल राइट, ये तो अच्छा है कि अपने को सारे आंसर्स मिल गए, बस मुझे क्रॉस चेक करने की मेहनत करनी पड़ी, ठीक है। देखो हाँ, स्क्रीनशॉट लेते जाओ। ये डायग्राम तो मैंने कितनी बार बोला है, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका लेबलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, फॉर्म्स क्या होते हैं उसका स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करो। फिर describe the process of oogenesis in human female. Oogenesis मतलब फॉर्मेशन ऑफ ओवम, कैसे कौन से अलग अलग फेजेस होते हैं। ओके, स्क्रीनशॉट लेते जाओ। आप लोग कंप्लेन करते हो मैम आप स्क्रीनशॉट लेने का टाइम नहीं देते हो, इसलिए मैं अभी टाइम दे रही हूँ, तीन तीन सेकंड का टाइम दे रही हूँ, ठीक है। 1 2 3, ले लो स्क्रीनशॉट फटाफट, में मिल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आंसर का भी ले लो। ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे हम सारा पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर देते हैं, तो आपको स्क्रीनशॉट लेने की भी ज़रूरत नहीं, वरना गैलरी भर जाएगी पूरी, फ़ोन हैंग हैंग होने लगे। ठीक है, वैसे भी एग्जाम के पहले सब बच्चों का फ़ोन भर जाता है फ़ोटोज़ से, मेरा भी भरता था। नहीं, मेरे टाइम पे एंड्रॉयड फ़ोन नहीं था, मैंने बारह साल दस साल पहले। ठीक है, मेरी एज मत पूछने। ओके, ठीक है, 4 मार्क के क्वेश्चंस बहुत इजी है, बायो में मार्क्स स्कोर करना बहुत इजी है। स्पेलिंग्स राइट लिखो, डायग्राम्स प्रॉपरली बनाओ, अच्छे से साफ सुथरा, गंदा गंदा उल्टी मत करो पेपर पे, और पॉइंट वाइज आंसर्स लिखो, और जहाँ डायग्राम बनाने वहाँ डायग्राम बनाओ। डायग्राम में कोई मार्क्स नहीं काटता है, जितना एक्स्ट्रा डायग्राम बना सकते हो बनाओ, पर टाइम पे पेपर खत्म करो। आप लोगों का तो फायदा ही फायदा, आधा घंटा एक्स्ट्रा मिला है। पॉजिटिवली लो, हर चीज़ को पॉजिटिवली।
ऑल राइट, स्क्रीनशॉट ले रहे हो ना भैया? ओके। मेरी ये वीडियोस को ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे तो ही मैं वन शॉट वीडियो डालूंगी। मैं बार बार बोल रही हूँ, मैं मेहनत करूँगी तभी जब मुझे मेरी मेहनत का फल मिले। क्या I know, मेहनत करते जाओ, फल की चिंता मत करो। तुम लोग प्यारे बच्चे हो यार, तुम लोग तो इतना कर ही सकते हो मेरे। ठीक है, साइड में फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाओ। इसको पॉइंट वाइज लिखो। हाँ, ये जो एक्सप्लेनेशन है ना स्पर्मेटोजेनेसिस का, इसको भी पॉइंट वाइज लिखो। बायो में पॉइंट वाइज लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ज़्यादा थ्योरी होती है ना तो आपको पॉइंट वाइज लिखना चाहिए, तो आपको थोड़ा पेपर क्लीन दिखाई देता है और मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। ज़्यादा मतलब चार मार्क के क्वेश्चन में चार मार्क्स से मिले, पाँच मार्क्स। आप लोग भी सोच रहे होगे मैम को आज क्या हो गया है, बड़ा मजाक कर रही है। ठीक है, राइट, कर ले लिया, डन। ओवम कैसे एक्टिवेट होता है, कौन से एंजाइम्स रिस्पॉन्सिबल है, कौन से क्या होता है, सब मैंने एक्सप्लेन किया है, सब मैंने एक्सप्लेन किया है। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप इस चैप्टर की वीडियो देख सकते हैं। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लंबा करूँगी ये वीडियो का, इसीलिए मैं फटाफट आंसर्स ऊपर कर रही हूँ। सब कुछ एक्सप्लेन किया, क्वाइटस इंटरप्टस क्या होता है, लैक्ट लैक्टेशनल मेनोरिया क्या होता है, अलग अलग तरीके प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के। बच्चों ने बहुत सारे डाउट्स भी पूछे थे और मैंने सबके डाउट्स का रिप्लाई भी दिया था यूट्यूब पे। ऑल राइट, तो यहाँ पे ख़त्म होता है हमारा चैप्टर नंबर टू। दो दो मिनट में चैप्टर नंबर टू के सोल्यूशंस दे दिए मैंने। वीडियो को छोटा ही रखा है, रुक रुक के आप स्क्रीनशॉट ले लो। अब बारी आती है चैप्टर नंबर थ्री की। चैप्टर नंबर थ्री बहुत फेवरेट चैप्टर है, इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन, पूरा जेनेटिक्स से भरा हुआ है। जिन लोगों को जेनेटिक्स का डर दूर करना है तो मेरी प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन के सारे वीडियोस देखो, 1.5 के स्पीड में आपका ये चैप्टर परफेक्ट हो जाएगा। एमसीक्यूज के आंसर चलो टिक कर लो, बहुत बातें हो गई। आंसर्स लिखते जाओ फटाफट, फर्स्ट का ए, सेकंड का डी, ऐसे। और सिर्फ ऑप्शन मत याद करना, क्वेश्चन भी पढ़ के जाना। बच्चे आंसर तो याद कर लेते हैं लेकिन भूल जाते हैं कि इसका क्वेश्चन क्या था। ये बहुत पोपट होता है, हाँ? सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता है। आंसर याद रहता है पर ये क्या क्वेश्चन क्या था वही भूल जाते हैं। डेफिनेशन याद रखो, मस्ती साइड में डेफिनेशन याद रखो कि हमेशा टेक्स्ट बुक से वर्ड टू वर्ड डेफिनेशन आपको लिखना होता है। टेक्स्ट बुक से लिखो या नोट से लिखो, लेकिन डेफिनेशन हमेशा वर्ड टू वर्ड होना चाहिए। डेफिनेशन में कोई शॉर्टकट एक्सेप्ट नहीं होगा। ओके, मैं खुद बहुत स्ट्रिक्ट हूँ इस मामले में। ऑलराइट, अब टू मार्क्स के क्वेश्चन सिंपल है। टू मार्क्स के क्वेश्चन ये ये तो यूनिवर्सल क्वेश्चन है, आता ही आता है। क्यों मेंडल को सक्सेस मिली?
फिर होमोजाइगस हेटेरोजाइगस का डिफरेंशिएशन मैंने अपनी वीडियो में एक्सप्लेन किया है। Test cross very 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 important question, मैंने अपनी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली सीरीज में बताया था कि टेस्ट क्रॉस क्यों इंपॉर्टेंट है और टेस्ट क्रॉस क्या होता है, तो प्लीज़ मेरा वीडियो देख लेना, आपको समझ जाएगा what is test cross. Cross between F one hybrid and recessive trait. Okay, ये सारे एग्जाम्पल्स है, कोई एक ही एग्जाम्पल एक्सप्लेन करने के। तीन लॉज जो थे मेंडल के, law of law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, सब पढ़ लेना। ये उसके आगे के characteristics, okay, incomplete dominance, pleiotropy, codominance, etcetera etcetera. Okay, what is chromosomal theory of inheritance? Write a note on sex link. Please take it screenshot quickly. Complete linkage, incomplete linkage, genes के बीच का जो डिस्टेंस होता है। सेक्स डिटर्मिनेशन बर्ड्स में कैसे होता है वो देख लो। Real account of thalassemia, thalassemia के वजह से बहुत सारे बच्चे की डेथ हो जाती है बिकॉज ऑफ डिफेक्टिव हीमोग्लोबिन। ठीक है, काफ़ी सीरियस कंडीशन। थ्री मार्क्स के क्वेश्चन, मैच द फॉलोइंग मेरा फेवरेट पार्ट है। मैच द फॉलोइंग में फुल मार्क्स मिलता है, कभी नहीं छोड़ने का। प्लियोट्रॉपी यूनिवर्सल क्वेश्चन आता ही आता है, या तो डिफाइन करने बोलेंगे या तो शॉर्ट नोट आएगा, पर प्लियोट्रॉपी के ऊपर क्वेश्चन आता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं ये तीनों, सेकंड चैप्टर, थर्ड चैप्टर और फोर्थ चैप्टर, कुछ भी ऑप्शन में मत छोड़ना इसमें। आपको अगर ऑप्शन में छोड़ना है तो आप टेंथ चैप्टर, इलेवेंथ चैप्टर ऑप्शन में छोड़ सकते हो, फिफ्टींथ चैप्टर को खुद से ठोक के लिख सकते हो, सिर्फ एक बार रीड करके चले जाना, पर ये चैप्टर्स ऑप्शन में मत छोड़ना। क्रोमोसोम, एक्स और वाई क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर अच्छे से देख लेना, स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम देख लेना। फिर उसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है what is autosomal inheritance, take a screenshot for this. Widow's peak एक एग्जाम्पल है, फिनाइल कीटोन्यूरिया एक एग्जाम्पल है, मतलब जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स पास ऑन होते हैं। ओके, कलर ब्लाइंडनेस का पैटर्न मैंने एक्सप्लेन किया था अपनी वीडियो में, इसका क्रॉस बताना बहुत ज़रूरी है। कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है, कौन से ट्रेट के ऊपर रिस्पॉन्सिबल होता है, ये ज़्यादातर मेल्स में देखा जाता है colour blindness, because it is X link disorder. Bleeders disease क्या होता है, जिनकी बॉडी में फैक्टर एट की कमी होती है। ओके, क्रॉसेस वगैरह देख लो अच्छे से। ठीक है, सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे करते हैं ह्यूमंस में, फटाफट पढ़ाई चालू, या वीडियो को पॉज कर करके भी आप रिवाइज कर सकते हैं एग्जाम में जाने से पहले, last minute revision. Down syndrome क्या होता है, उसको कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं, कौन से क्रोमोसोम का डिफेक्ट है, ये सिंड्रोम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट का Down syndrome, Klinefelter syndrome, Turner syndrome, ये तीनों सिंड्रोम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों में से एक ना एक पक्का एग्जाम में आएगा। ठीक है, फिर फोर मार्क के क्वेश्चन, फोर मार्क के क्वेश्चंस में देखो मैंने पहले ही बोला था कि तीनों लॉ आपको मेंडल के आने चाहिए, law of dominance, law of segregation, law of independent assortment. बाकी के क्वेश्चंस यहाँ पे Codominance, incomplete dominance, pleiotropy, polygyny, सारी चीज़ें, एक एक एग्जाम्पल सबका, ठीक है। आठ हो यार तुम लोग, फटाफट वीडियो देख लो। वैसे तो बहुत सारे बच्चों का बायो स्ट्रांग हो गया है, सब लोग थैंक यू थैंक यू बोलते रहते हैं मुझे, यू मोस्ट वेलकम. आप लोगों की मदद से ही हम इतना आगे बढ़ पाए हैं, बस मदद करते रहो, प्यार दिखाते रहो, इलेवेंथ स्टैंडर्ड के साथ वीडियो शेयर करते रहो और भी आगे बढ़ेंगे, ठीक है। वापस से देखो क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर आ गया। स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम बहुत इंपॉर्टेंट है, डाउन सिंड्रोम्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो बिल्कुल ऑप्शन में नहीं। ये सेक्स लिंक्ड जीन्स क्या होते हैं, एक्स लिंक्ड जीन्स और वाई लिंक्ड जीन्स क्या होती हैं, मेरी वीडियो देखो आपको समझ जाएगा उसमें, ठीक है, राइट। फिर मेंडेलियन और क्रोमोसोमल डिसऑर्डर का आपको एक एग्जाम्पल बताना है। थैलासीमिया का हमने ऊपर भी देखा था और ये सिंड्रोम्स तो हमने अभी अभी वापस ऊपर देखे। एक बार आपने पढ़ लिया ना तो यही एक दो क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, ठीक है। तो ये था आपका चैप्टर नंबर थ्री। अब आती है बारी चैप्टर नंबर फोर की। थोड़ा जल्दी जल्दी बता रही हूँ ताकि आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो और फटाफट आप आंसर स्टिक कर सके, ठीक है। स्क्रीनशॉट ही तो लेना है, फटाफट देख के screenshot. Molecular basis of inheritance बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आधे आधा चैप्टर मैंने कंप्लीट कर दिया है, बाकी का आधा बचा है, मैं कोशिश करूंगी वो भी कंप्लीट करने का आपके बोर्ड्स के पहले। मेरी पीपीटी वीपीटी सब बन के रेडी है, बस मुझे रिकॉर्डिंग करने का टाइम नहीं मिल रहा है। कभी टाइम मिलता है तो एरिया में डीजे बज रहा होता है, कभी कुछ कभी कुछ, कभी लाइट चली जाती है, कभी हमारे इधर का सर्वर डाउन हो जाता है, कभी लैपटॉप ख़राब हो जाता है, but still I will try, okay, don't worry, पढ़ाई करते हो और चैनल शेयर करो, शेयर करो फटाफट फटाफट इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों के साथ, ठीक है। ये देखो ट्वेल्थ एमसीक्यू का एक्सप्लेनेशन भी यहाँ दिया है, अच्छी बात है, बहुत मेहनत, thanks to Target Publication. Single sentence के आंसर्स आपको मिल गए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर। आधा चैप्टर जो मैंने एक्सप्लेन कर दिया है बच्चों को काफ़ी अच्छे से समझ में आया है, बाकी का आधा भी मैं कर दूंगी, डोंट वरी, ताकि नेक्स्ट ईयर जो बच्चे आने वाले हैं उनको भी समझ में आए। ये एंजाइम्स तो मैंने अपनी वीडियो में भी लिख के बताई थी, तो आप लोग यहाँ से भी देख सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। डीएनए रेप्लिकेशन कौन सी एंजाइम्स यूज होती है, सेंट्रल डॉगमा क्या होता है, आरएनए प्राइमर का क्या फंक्शन है, सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स का क्या फंक्शन है, हेट्रोक्रोमैटिन्स क्या होते हैं। टू मैक के क्वेश्चन में देखो हेट्रोक्रोमै मैंने जब पढ़ाया था तब मैंने बोला था हेट्रोक्रोमैटिन और यूक्रोमैटिन का डिस्टिंग्विश आएगा, और देखो इधर पे दिया है। आधी से ज़्यादा चीज़ें तो मैंने ऐसे ही प्रेडिक्ट करके बता दी थी। टीआरएनए का स्ट्रक्चर, टीआरएनए अडेप्टर मॉलिक्यूल है, क्यों उसको अडेप्टर मॉलिक्यूल बोलते हैं? क्योंकि वो अमीनो एसिड को लेकर आता है आरआरएनए के पास। पूरा एक्सप्लेन करूंगी मैं।
म्यूटेशन क्या होता है ये मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है, मैंने जो वीडियो पब्लिक की थी। हर्शी चेज एक्सपेरिमेंट में बैक्टीरियोफाज यूज़ किया गया था डीएनए प्रूव करने के लिए जेनेटिक मटेरियल। लैक ओपेरॉन जब पढ़ेंगे तो उसमें रोल ऑफ लैक्टोज आपने देखा होगा। इसका ना एनिमेटेड वीडियोस देखो, बहुत ब्यूटीफुल एनिमेटेड वीडियोस दिया गया है लैक ओपेरॉन। ठीक है, मैं इस चीज़ में बिल्कुल बिलीव नहीं करती कि तुम सिर्फ मेरी वीडियो देखो, आपको जिधर से समझ में आए आप उधर से वीडियो देखो, लेकिन पढ़ो, पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हमारी टाइम पे इतना यूट्यूब वगैरह नहीं था, नहीं तो मेरे कॉन्सेप्ट्स और क्लियर हो जाते। आप लोग के हो गए अब शायद मेरी मदद। ठीक है, ओके, बहुत प्यारे बच्चे हैं मेरे, बहुत प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, सपोर्ट करते रहो, चैनल शेयर करते रहो। एवरी मैक्लॉइड मिकार्टी एक्सपेरिमेंट भी हमने देख लिया था, अलग अलग एंजाइम्स की मदद से प्रूव किया था। रेप्लिकेशन फोकस स्ट्रक्चर मैंने बहुत डिटेल में बहुत मेहनत से बताया था, रात को मैंने डेढ़ बजे इसका वीडियो रिकॉर्ड किया था, तो आई होप आपको समझ में आया होगा। थ्री मार्क के क्वेश्चन, ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट मेरा फेवरेट है ये, पता नहीं बहुत बहुत अच्छा लगता है मुझे ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट। बहुत इसमें क्यूट क्यूट माइस यूज़ किए गए थे, पर बेचारों की इसीलिए अभी बैन हो गया है, अब एनिमल्स को यूज़ नहीं कर सकते रिसर्च लेबोरेटरीज। ठीक है, ग्रिफिथ ने डीएनए ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल दिया था हमको, जेनेटिक कोड क्या होता है, उसकी अलग अलग प्रॉपर्टीज़ कौन सी कौन सी होती है, दस प्रॉपर्टीज़ दी गई हैं, इसमें से आपको कोई भी चार से पांच प्रॉपर्टीज़ लिखनी है। ठीक है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट यानी कि जीनोम को स्टडी करने के लिए जो प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था, जीनोम यानी कि group of genes. DNA fingerprinting क्या होता है, उसके अलग अलग स्टेप्स कौन से कौन से, इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है, सदर्न ब्लॉटिंग क्या होता है, ये मैंने सब एक्सप्लेन किया है अपनी। जिन बच्चों ने मेरे साथ ऑफलाइन लेक्चर अटेंड किया है जूम का, उनका ये पूरा चैप्टर खत्म हो गया है, लेकिन मैं यूट्यूब पे इसको रिकॉर्ड करके नहीं डाल पाई, टाइम ही नहीं मिल रहा है। इसका ना ये डायग्राम आपके टेक्स्ट बुक में कलरफुल दिया गया है, प्लीज़ टेक्स्ट बुक का डायग्राम देखो, कलरफुल चीज़ का अट्रैक्शन ही कुछ अलग होता है। और ये डायग्राम भी आपको टेक्स्ट बुक से ही देखना है, कलरफुल डायग्राम है तो टेक्स्ट बुक से देख लो। ठीक है, कलरफुल डायग्राम बनाते हैं ना तो थोड़ा समझने में आसान होता है। आपको एग्जाम में कलर यूज़ नहीं करना है, आप पेंसिल शेडिंग यूज़ कर सकते हो। ओके, और शेडिंग करने में ज़्यादा टाइम मत वेस्ट करना, मुझे पता है बहुत सारे बच्चों को शेडिंग करना पसंद है, लेकिन शेडिंग करने में ज़्यादा मत टाइम वेस्ट। ओपेरॉन का कॉन्सेप्ट बताया है यहाँ पे, शॉट लेते जाओ वीडियो पॉज कर करके, या वीडियो को स्लो कर दो, जीरो पॉइंट फाइव की स्पीड में चलाओ तो अपने आप वीडियो स्लो चलेगी, तो आपको स्क्रीनशॉट लेने का टाइम मिल जाए। ठीक है, all right, this is one of my favourite diagram again, lac operon. आप बोलोगे मैम का तो सभी फेवरेट है, बायोलॉजी टीचर हूँ बेटा तो अच्छा तो लगेगा ही ना, अच्छा लगता है इसलिए बायोलॉजी पढ़ाती हूँ। All right, four marks question, nucleotides, DNA structure very important.
रेप्लिकेशन फोर्क कैसे बनता है, डीएनए को सेमी कंजर्वेटिव क्यों बोलते हैं, लीडिंग और लैगिंग स्ट्रैंड क्या होते हैं, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स क्या होते हैं, डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल क्या होते हैं, ठीक है, सब सब एक्सप्लेन किया है यहाँ पे। ट्रांसलेशन एक्सप्लेन करना बाकी है मेरा, पर कहीं और से देख के या टेक्स्ट बुक से पढ़ के आप लोग समझ सकते हो थोड़ा बहुत। Initiation, elongation, second step, then termination, third step. कोशिश करूँगी मैं इसका वीडियो भी डालने की, I try. Processing of H N R N A, splicing, spliceosome, ये वापस ऊपर भी दिया था डायग्राम। एक बार एक क्वेश्चन कर लिया ना तो दो तीन बार वो रिपीट होता ही है। प्रमोटर, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, जिन बच्चों ने मेरा जूम का सेशन अटेंड किया है उनका पूरा मार्क्स आना चाहिए बायो में, क्योंकि बायो का पूरा सिलेबस खत्म किया है मैंने उन, ठीक है। तो ये था अपना चैप्टर नंबर टू, चैप्टर नंबर थ्री और चैप्टर नंबर फोर। मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों के साथ ये चैनल शेयर करो, क्योंकि उनका बायो और फिजिक्स का सिलेबस हमने अपलोड करना स्टार्ट कर दिया है। जितना हो सके उतना इस चैनल को शेयर करो। अभी भी टाइम है, बच्चे अभी भी Question bank के आंसर्स से रिविजन कर सकते हैं। जिन्होंने साल भर कुछ भी नहीं पढ़ा है, आप लोग Question bank से पढ़ लो, आप लोग पास हो जाओगे। और जिन्होंने साल भर बहुत मेहनत की है तो आप लोग Question bank से सिर्फ रिवीजन करो, बाकी सब कुछ टेक्स्ट बुक से करो, ठीक है। बस पढ़ाई करते रहो। मैं कोशिश करूंगी आपके लिए वन शॉट वीडियोस लाने की और बाकी के चैप्टर के Question bank के सोल्यूशंस भी जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करने की। पूरा का पूरा पीडीएफ हमने टेलीग्राम ग्रुप पे दे दिया है। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है GYAN LAB, उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन पे दी है। प्लेलिस्ट सेक्शन में मैंने वीडियोस दिए हुए हैं, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, वीडियोस को वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट सेवन की स्पीड में देखो, आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। सिर्फ पढ़ते रहो, टेंशन मत लो, तबीयत का ध्यान रखो, दूध पी के सो, हल्दी दूध पी के सो, इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रखो और अपना प्यार हमें दिखाते रहो। मिलते हैं जल्दी। Thank you, stay tuned, see you soon.